आज के वीडियो में शेल करेंगे आपके साथ हेल्थी और टेस्टी रेसिपिट राइफ्रूट्स और खजूर पोर यूज़ करके हम बनाएंगे राइफ्रूट्स एंडेफ्टोर्स इसमें हम कोई शकर एड़ नहीं करेंगे ना ही किसी किसम के प्रेजर्वर्टिवाइब कर चल्याद कते हैं बनाना ड्राइफ्रूटेर् यल में चाहिए खजूर ड्राइफ्रूट रोल बनाने के लिए हम चाहिए खजूर एककप खजूर मैने लिया है कि दिek उसके बीच हटागि जबंदुन तड्रैफ्रूट्स यूज कर सकते हैं 2 तेबल स्पून खस-खस और 2 तेबल स्पून फाइन चॉक्या और पिस्ता में लिया है प्रोम को गार्निश करने के लिए इसके अलावा हमें चाहिए 2 तीस्पून असली घी अब लोगीट में पान को गरम करेंगे उसमें हम पहले हिस्को द्राई रोस्ट करेंगे हमें बहुत लव रखनी है क्योंकि तो χंस यूप जली रोस्ट हो जाती है और जल सी यह साथ ही पिस्ता भी आड करेंगे पर एक मिनुट के ऐसे जोस्ट करेंगे एक मिनिट तक हशकसर पिस्ता को भी म Northeast निकालेंगे जिलीद जिलाच में उन्हें मालेगरं इसे करेंगे मे कुर्ड न प्री खालेंगे जिलीट के लिएक दो मिनुटकर नट्स भी हमारे अच्छी तरह से फ्राय होगे यहीं भी एक प्लेट पे निखा लेंगे अब पान मटा लेंगे बाकी बच्छावा घी चौप किया हुआ खजूर कर रिटे इसे भी अच्छी तरह से फ्राय कर लेंगे अज होनी चाहिए अजर आपीक नएटा उटे में आपके अच्छी महीं पढ़ेंगे तो रोल अच्छी को यूज पर देंगे एक यूझ करा दो है । तीन से चार मेंटे कर भी इसे कर लिए यूदे अ मैंटी प्यानी इ के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कैस की फ्लेंगे अब आफ कर जूंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर दो पूर तो बहुत हेल्दी और नूटिशियस रेसिपी है इस रेसिपी को आप जरूर प्राइब एक तो पसंद आएगी अब है अब आप आसे इस प्लेक पे निकाल के हएलका सा थंदा कर लोने का खजूर ड्राइब फूर का मिक्चर हमारा हएलका सा थंदा हो गया इसे हमें ज्यादा थंदा नहीं करना है आप इसे छूँ सकते हैं इतना ठंडा कर देंगे, अगर ज्यादा ठंडा हो गया फिर रोल नहीं बढ़ेगा, अब हम इसके रोल बढ़ाएंगे, मैं इसे एक लॉक का शेप दे दूगी, अगर मिक्शर आपके हाथ पर छिपके, तो आप हलका सा घी लगा सकते हैं हाथ पर, इस सरह से पूरा मिक्शर लेकर हम इसे लॉक का शेप देंगे, अब इस मिक्शर का यूज करते हैं लड्डू या फिर पीसेस में कटकर के स्क्वेर्स भी बना सकते हैं हमारे रोल हमारे रडी है, अब हमने जो खसकास और पिस्ता ड्राय डोस्ट करके रखा था, हम इसे उस जो कोट कर लेंगे रोल खसकास और पिस्ते से वाट कर लिया अब में इसे एद हर गंटे के लिए, अब में इसे आते हर उसे त्थे खंट कर लिया ताकि यह थोडा सा फिर्म हो जाए लिए फिर हम इसकी पीसेस कट करेंगे वागे फंसे गंटेटे की करोर को हमने स्रिज में रखा था, अब यह थोड़ा सा हार्ड और अब हम से पीसे स्कट कर लेगे, जिस säga उनस के आपट इसी पर रहें सारे से समेठी स्कत कर लें इसी तरह से में सारे सबीं कर लो dabła आई होब आपको रेसीपी पसंद आई होगी अगर पसंद आगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे फिट्बाइक देना ना पूलें